Captain Vikram Batra का जन्म 9 सितंबर 1974 को हुआ था और वह हिमाचल प्रदेश के पालमपुर जिले के बंदला गांव के रहने वाले थे। श्री गिरधारी लाल बत्रा और श्रीमती कमल कांता के पुत्र कैप्टन विक्रम बत्रा ने अपनी प्राथमिक शिक्षा डीएवी पब्लिक स्कूल पालमपुर से प्राप्त की और फिर केंद्रीय विद्यालय पालमपुर से अपनी वरिष्ठ माध्यमिक शिक्षा पूरी की। 1992 में अपना दूसरा पीयू पास करने के बाद उन्होंने चंडीगढ़ के डीएवी कॉलेज में दाखिला लिया। कॉलेज में रहते हुए कैप्टन बत्रा एनसीसी में शामिल हुए और उन्हें उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ एनसीसी कैडेट एयर विंग से सम्मानित किया गया। अपने छोटे दिनों से ही वह निडर और साहसी थे और किसी भी जरूरतमंद की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। उनके मददगार स्वभाव के साथ साथ मनभावन व्यवहार ने उन्हें उनके संपर्क में आने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए आकर्षक बना दिया। शिक्षा में अच्छे होने के अलावा उन्होंने खेलों में भी गहरी रुचि ली और विशेष रूप से टेबल टेनिस में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। बड़े होने के दौरान वह परमवीर चक्र पुरस्कार विजेताओं की प्रेरणादायक कहानियों से बहुत प्रभावित थे। एक युवा लड़के के रूप में वह नियमित रूप से टीवी धारावाहिक परमवीर चक्र देखते थे और उसके बाद अक्सर अपने भाई के साथ उनके साहस और वीरता की कहानियों पर विस्तार से चर्चा करते थे। हालांकि उन्हें मर्चेंट नेवी में शामिल होने के लिए चुना गया था, लेकिन उन्हें अपनी बुलाहट का एहसास था और उन्होंने सेना की वर्दी पहनने के अपने सपने को पूरा करने का मन बना लिया था। परिणाम स्वरूप उन्होंने संयुक्त रक्षा सेवा परीक्षा उत्तीर्ण की और 1994 में भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून में शामिल होने के लिए चयनित हो गए। वह मानेकशॉ बटालियन की जेसोर कंपनी में शामिल हो गए और उन्हें 13 जे के राइफल्स में नियुक्त किया गया, जो एक पैदल सेना रेजिमेंट है जो अपने निडर सैनिकों और असंख्य के लिए प्रसिद्ध है। लड़ाई के कारनामे। कमीशन मिलने के बाद उन्हें अपनी पहली नियुक्ति के रूप में जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले के सोपोर में तैनात किया गया। अप्रैल 1999 तक उनकी यूनिट ने अपना क्षेत्रीय कार्यकाल पूरा कर लिया था और अपने शांति स्थान पर जाने की तैयारी कर रही थी। लेकिन मई 1999 की शुरुआत में कारगिल सेक्टर में पाकिस्तानी सेना द्वारा बड़े पैमाने पर घुसपैठ का पता चलने से परिचालन परिदृश्य बदल गया और यूनिट का अपने शांति स्थान पर जाना रद्द कर दिया गया। कारगिल युद्ध जून जुलाई 1999 ऑपरेशन विजय के हिस्से के रूप में तत्कालीन लेफ्टिनेंट विक्रम बत्रा की यूनिट 13 जेके रिफ को 56 इन्फेंट्री ब्रिगेड के ऑपरेशनल कमांड के तहत जून 1999 में कारगिल के द्रास क्षेत्र में तैनात किया गया था। टू राज रिफ बटालियन द्वारा द्रास में टोलोलिंग टॉप पर कब्जा करने के बाद 13 जे के रिफ को पॉइंट फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड फोर्टी नामक एक और सैन्य रूप से महत्वपूर्ण।